नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे bicornuate uterus के बारे में। बहुत सारे पेशेंट्स के uterus का जब एक अल्ट्रासाउंड होता है तो उन्हें अचानक से पता लगता है कि उनका uterus बाइकॉर्नुएट है या उनका uterus यूनिकॉर्नुएट है। तो इस वीडियो में हम bicornuate uterus की बात करेंगे। बाइकॉर्नुएट मतलब जिसके पास दो कॉर्नुआ हैं एंड एक सिंगल ओपनिंग uterus की है, that is cervix. Single cervix है जिसे यूनिकॉलिस बोलते हैं। बाइकॉर्नुएट है, दो कॉर्नुआज हैं, दो सेपरेट यूट्राइन कैविटीज़ हैं, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं। ये एक नॉर्मल uterus है। नॉर्मल uterus मतलब सिंगल यूट्राइन कैविटी है। आपके uterus की जो कैविटी है वो सिंगल है। सिंगल आपको एक ट्रायंगुलर शेप स्ट्रक्चर दिख रहा है। दो साइड में दोनों में ओवरीज हैं। These are to और कॉर्नुआज, एक कॉर्नुआ ये है, एक कॉर्नुआ ये है। तो this is a normal uterine cavity. अब अगर आप इस वीडियो में देखते हैं, इस पिक्चर में देखते हैं, तो आपके पास दो यूट्राइन कैविटीज दिख रही हैं, यानी कि जो ये ट्रायंगुलर कैविटी होनी चाहिए थी इसकी बजाय एक यूट्राइन कैविटी ये है और एक यूट्राइन कैविटी ये है। दो ट्यूब्स दिख रही हैं, एक राइट साइड में, एक लेफ्ट साइड में। बहुत बार bicornuate uterus में एक साइड का कॉर्नुआ और एक साइड का uterus रूडिमेंट्री होता है। रूडिमेंट्री मतलब अंडर डेवलप्ड, जो कि बाय बर्थ प्रॉपरली डेवलप नहीं किया है। तो सिर्फ वन साइड का जो uterus है वो ही काम करता है और जो second part of uterine cavity है और वहाँ की जो ट्यूब है वो काम नहीं करती है। तो ऐसी सिचुएशन में जब आपका फॉलिकल जिस तरफ की tube and uterus properly developed है उधर बनेगा तभी आप कंसीव करेंगे, दूसरी साइड पे बनेगा तो कंसीव नहीं करेंगे। This is bicornuate uterus. Now क्या bicornuate uterus में pregnancy संभव है? जी हाँ, bicornuate uterus में pregnancy बिल्कुल संभव है। आपके uterus का जो इंटरनल एरिया है, यानी आपके यूट्राइन कैविटी जो है वो डेवलपमेंट में अगर कहीं कोई कमी नहीं रखती है, उसका साइज शेप प्रॉपर है, डॉक्टर की सलाह से आप ये जान सकते हैं कि आपका uterus का शेप साइज सब परफेक्ट है या नहीं है, तो उसके बाद आप pregnancy अचीव कर सकते हैं। बहुत बार bicornuate uterus में अंदर की कैविटी का साइज थोड़ा कंपैरेटिवली स्मॉल होने की वजह से नीचे स्टिचेस लगाने पड़ जाते हैं ड्यूरिंग pregnancy. तो pregnancy के 12 हफ्ते पे अगर लगता है कि बेबी के हिसाब से कैविटी अंदर प्रॉपर नहीं है तो नीचे स्टिचेस लगाए जाते हैं जिसको मैकडोनल्ड सूचर्स बोले जाते हैं। उससे आपके uterus के माउथ को टाई कर दिया जाता है, स्टिचेस से बांध दिया जाता है और जब डिलीवरी का टाइम आता है तब उन्हें ओपन कर दिया जाता है ताकि बच्चा 9 महीने तक आराम से uterus में सर्वाइव कर सके और थ्रेटेंड एबॉर्शन यानी कि कभी भी एबॉर्शन हो जाने का डर ना रहे। तो इस वीडियो में हमने कोशिश की है कि हम आपको bicornuate uterus के बारे में समझा सकें। I hope आपकी क्वेरीज अभी रिजॉल्व हुई होंगी।
इससे रिलेटेड कोई भी समस्या है, बाइकॉर्नुएट यूट्रस में ट्यूब ब्लॉकेज है या ट्यूब्स के अंदर कोई प्रॉब्लम है, कैविटी से रिलेटेड कोई भी इश्यूज हैं, तो आप आशा आयुर्वेदा की तीनों ब्रांचेस दिल्ली, मुंबई या लखनऊ में कहीं पर भी संपर्क कर सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आप ऐसी ही जानकारी के साथ जुड़े रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।